जैसा कि आपने पिछले लेक्चर में देखा कि हम लोगों ने येलो स्टेम बोरर पीला तना छेदक के बारे में पढ़ा, जो कि धान की महत्वपूर्ण इंसेक्ट पेस्ट है। आज हम जानेंगे दूसरी महत्वपूर्ण इंसेक्ट पेस्ट धान की, वो है Rice Gall Midge या rice gall fly. Rice gall fly का साइंटिफिक नेम है Orseolia oryzae, इसका ऑर्डर है Diptera और इसके फैमिली है Cecidomyiidae. तो आइए जानते हैं Rice Gall Midge के बारे में, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इसका होस्ट रेंज क्या है, इसका सिम्टम क्या है और इसका जीवन क्या क्या है, लाइफ साइकिल क्या है और हम इसका Management कैसे कर सकते हैं, कैसे हम लोग धान को नुकसान होने से बचा सकते हैं इससे। तो आइए देखते हैं। Rice Gall Midge का डिस्ट्रीब्यूशन भारत, बर्मा, कंबोडिया, श्रीलंका, चीन, इंडोनेशिया, नाइजीरिया, सूडान, वियतनाम और पाकिस्तान जैसे देशों में है। हम कह सकते हैं ये कॉस्मोपॉलिटन है। होस्ट रेंज इसका है धान के अलावा ये धान के विभिन्न वाइल्ड स्पीसीज में भी होता है और ग्रासेस जैसे पेस्पेलम स्कोरबिकुलेटम और पेनिकम स्पीसीज और दुबघास और इल्यूशन कोरोकाना में भी पाए, इंडिका इल्यूशन कोरोकाना में भी पाया जाता है। हम लोगों ने देखा था कि yellow stem borer monophagous pest था, वो सिर्फ Rice में होता था, लेकिन ये Gall Midge बहुत सारे होस्ट रेंज में पाया जाता है। तो अब देखते हैं हम इसका सिम्टम क्या है, नेचर ऑफ डैमेज क्या है। मग अब हम लोग जानते हैं कि Rice Gall Midge जो कि Diptera ऑर्डर का है, तो Diptera ऑर्डर में हम लोग जानते हैं कि लार्वा बहुत ही, कोई भी लार्वा बहुत ही हानिकारक होता है, कोई भी लार्वा फसल को नुकसान पहुंचाती है किसी भी ऑर्डर के। तो Diptera ऑर्डर के लार्वा को हम लोग मैगोट कहते हैं। तो जो मैगोट है वो फीड करता है base of the growing shoot पर। जब शूट निकलता है उसका बेस पर मैगोट फीड करता है। फीडिंग से क्या होता है, तो feeding causes formation of a tube like gall that is similar to onion leaf और silver-shoot. तो हम लोग ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि Rice Gall Midge का मैगोट जब फीड करता है तो फीड करने के कारण ट्यूब लाइक गोल बनता है शूट पे, और वो शूट ओनियन की लीफ की तरह दिखता है, इसलिए उसको ओनियन शूट भी बोलते हैं, ओनियन लीफ भी बोलते हैं और silver-shoot भी बोलते हैं। The feeding by maggots and larva secretion which contains an active substance called cecidogen. अब हम लोग देख रहे हैं जो भी फीड करते हैं मैगोट तो लार्वा सिक्रीशन करते हैं और वो लार्वल सिक्रीशन में एक्टिव सब्सटेंस होता है जिसको सिसिडोजेन कहते हैं, और वो सिसिडोजेन रिस्पॉन्सिबल होता है गोल फॉर्मेशन के लिए। अब गोल फॉर्मेशन होने के कारण जो भी टीलर्स होते हैं वो infested होते हैं और उससे बालियाँ उत्पन्न नहीं होती है, और बालियाँ उत्पन्न नहीं होती है तो इससे हमारी उपज में लॉस आते हैं। आप यहाँ पिक्चर पे देख सकते हैं किस तरह गोल फॉर्मेशन ओनियन लीफ की तरह दिख रहा है।
अब इसका बायोनॉमिक्स क्या है, मतलब किस तरह ये Rice Gall Midge दिख-, दिखती है। तो ये Rice gall midge orange colour की होती है और मॉस्क्यूटो मच्छर के जैसे दिखती है और ये नॉक्टर्नल होती है, रात के दौरान ही ये एक्टिव होती है और 100 से 300 अंडे देती है, जो भी रेडी, रेडिश कलर के होते हैं, इलोंगेट होते हैं, ट्यूबुलर होते हैं और जो भी होता है वो अंडा देते हैं, वो लीफ ब्लेड के लेग्यू, लिग्यूल के सामने देते हैं। अब हम लोग यहाँ लाइफ साइकिल में देख सकते हैं कि एक पीरियड 3 से 4 दिन का होता है, मैगोट पेल रेड कलर का होता है और लार्वल पीरियड 8 से 10 दिन या 15, मतलब मैक्सिमम 20 दिन तक जाता है। और मगोट क्या होता है, प्यूपेट करता है, जो उसने गोल बनाया हुआ रहता है at the base of the gall में, में प्यूपेशन होता है जो। उसके बाद जब ये मैगोट प्यूपेशन के बाद मूव्स करता है टिप ऑफ द गोल पे और प्रोजेक्ट आउटसाइड ड्यूरिंग इमरजेंस, मतलब जब इमरजेंस होता है मगोट का तो गोल के टिप पर पहुंचता है और प्रोजेक्शन मतलब निकल जाता है। इस तरह से हम लोग देख सकते हैं कि लाइफ साइकिल 15 से 20 दिन तक लास्ट करता है, मतलब इसका जीवन काल 15 से 20 दिन तक का होता है। अब हम इसका प्रबंधन कैसे कर सकते हैं, तो हम लोग चूँकि हम लोग देखते हैं कि महत्वपूर्ण क्या-क्या है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, तो हम लोग इंकरेज early planting कर सकते हैं और ग्रोइंग जो भी जल्दी वेराइटीज़ ग्रो करती है, क्विक ग्रोइंग वेराइटीज़ को हम लोग लगा सकते हैं, जिससे हम लोग infestation को स्केप कर सकते हैं। अब हम लोग रेजिस्टेंट वेराइटी जैसे MDU-3, Shakthi, Vikram, Sureka, IR36 लगा सकते हैं और बहुत सारी रेजिस्टेंट वेराइटीज़ हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, जैसे ही फसल को हार्वेस्ट कर लग-, लेते हैं उसके बाद हम लोग को तुरंत जुताई कर देनी चाहिए। उसके बाद हम लोग जैसे देखें कि जो भी ये Rice Gall Midge पेस्ट है, हम लोग देखें कि इसकी होस्ट रेंज बहुत ज़्यादा है। ये Rice के अलावा इसकी वाइल्ड स्पीसीज़ में भी होती हैं, बहुत सारे ग्रासेस में भी हो सकती है। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, जो वीड्स है या अल्टरनेट होस्ट है उसको रिमूव कर देंगे। हम लोग फर्टिलाइजर्स को फिर बैलेंस मैनर में फिर अप्लाई करेंगे। जैसा कि हम लोग दे-, देखें कि जो भी Rice Gall Midge है ये नॉक्टर्नल होता है, तो हम लोग इसका उपयोग हम लोग क्या करते हैं कि इसमें इंफ्रारेड लाइट ट्रिप्स का यूज़ करते हैं, ताकि हम लोग उसको आराम से हम लोग अट्रैक्ट कर सकते हैं, उसका Management बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अब हम लोग बायोलॉजिकल कंट्रोल के रूप में हम लोग यूज़ करते हैं Platygaster oryza, oryzae का। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है Rice Gall Midge के लिए, लिए larval parasitoid है, ये बहुत ही याद रखने वाली चीज़ है। ये क्या होता है कि ये बहुत ही इफेक्टिव प्रीडेटर है। अब हम लोग जैसे भी प्रीडेटर स्पाइडर्स जैसे टेट्राग्नेथा, एर्गिगोपेस कैटेनुलाटा, फिर कैराबिड बीटल का भी हम लोग कंजर्वेशन कर सकते हैं Rice इकोसिस्टम में। इससे क्या होगा कि ये प्रीडेटर Rice Gall Midge पर अटैक करेंगे और इससे क्या होगा कि Rice Gall Midge का प्रबंधन होगा। हम लोग अब क्या केमिकल से क्या क्या रासायनिक कीटनाशक यूज़ कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं, तो हम लोग सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं क्लोरोपायरीफॉस ट्वेंटी सी का दस मिलीलीटर पर लीटर ऑफ प्रति पर लीटर ऑफ वाटर में तीन घंटा के लिए। अब जब हम लोग ट्रांसप्लांटिंग करते हैं तो हम लोग ट्रांसप्लांटिंग करने से पहले हम लोग सीडलिंग को डिप करते हैं क्लोरोपायरीफॉस को दो millilitre per litre of per litre of water में बारह घंटा के लिए। उसके बाद हम लोग अगर infestation हो तो हम लोग अप्लीकेशन कर सकते हैं फोरेट का दस टेन जी दस के जी प्रति हेक्टेयर के रूप में। अब ये लेक्चर समाप्त होता है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आएंगे नए पेस्ट के साथ। तो धन्यवाद।